इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो का हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन कर लेना है। इस ऐप के अंदर आपको ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको जो है ना ये इस वाले पेज में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगला काम करना है क्या, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो ध्यान रखिएगा स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा erase all data factory reset, factory reset पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज में इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, सारे के सारे डेटा का अपना बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम ना सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर में चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए ना, मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए, ठीक है।